Hey my dear students, this is Saloni Pandey, your psychology educator, and I welcome you all to your favorite channel Magnet Brains, जहां पर आपको मिलती है 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन और वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन की। So as you all know, हम डिस्कस कर रहे थे हमारा chapter number 1, that is variations in psychological attributes, और इस चैप्टर से रिलेटेड हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में कुछ टॉपिक्स को डिस्कस किया था, जैसे कि individual differences, uh, differences in human functioning. Also we have discussed about the assessment of psychological attributes. So आज के हमारे इस लेक्चर में हम बात करेंगे about the some domains of psychological attributes. Lastly हमने हमारे लेक्चर के अंदर डिस्कस किया कि साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स क्या-क्या होते हैं और उनका असेसमेंट कैसे किया जाता है। तो फॉर्मल इनफॉर्मल हमने बात करी, ढेर सारे एग्जांपल्स हमने डिस्कस किए थे, और अब हम कुछ डोमेन्स की बात करेंगे साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स की हमारे आज के इस लेक्चर में। जैसे फॉर एग्जांपल इंटेलिजेंस क्या होता है, और भी ऐसे ही कुछ कंसेप्ट्स को हम बात करेंगे हमारे आज के इस लेक्चर में। तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स के बारे में जानने को मिलेगा। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है यहाँ तक? ठीक है। सो आई होप सो कि प्रीवियस लेक्चर्स आप लोगों ने देखे हुए हैं, तो आपको आगे की चीजें जो है वो अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है, तो प्रीवियस लेक्चर्स आपको हमेशा देखने हैं ताकि आपको आगे का पूरा जो है वो समझ में आए। देखे हैं तो बहुत अच्छी बात है। So as you all know कि जो साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स होते हैं ना, these are usually multi dimensional. इसका मतलब ये होता है कि देखो, जैसे जब भी हम बात करते हैं कि, अ, किसी पर्सन के अंदर इंटेलिजेंस लेवल का असेसमेंट करना, ठीक है, जस्ट टेक एन एग्जांपल, मैं आपको यहाँ पर समझाती हूँ। ठीक है, देखो, just suppose this is a person, ठीक है, मेरे पर्सन थोड़े से ऐसे हैं, <laughs> मतलब आपको एक्सप्लेन करने के लिए। So just suppose this is a person, okay. अब इस पर्सन के अंदर इंटेलिजेंस लेवल कितना है ये मुझे मेजर करना होगा। तो मैंने बस बोल दिया इंटेलिजेंस लेवल को मेजर करना है, तो क्या उतना इजीली इंटेलिजेंस लेवल को मैं मेजर कर सकती हूँ? मतलब अगर मुझे आपके अंदर इंटेलिजेंस लेवल को मेजर करना है तो क्या मैं सिर्फ आपके इंटेलिजेंस लेवल को आ, मतलब एज अ टूल या मतलब एज अ वो ले लूँगी कि ये मेरा एक एट्रीब्यूट है, साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट है जिसके ऊपर मैं असेसमेंट करने वाली हूँ। इज इट पॉसिबल? बताओ मुझे, हाँ या ना, कुछ भी जो समझ में आ रहा है अभी बोलो, थोड़ा बहुत भी अगर समझ के बोल सकते हो तो बताओ, क्या हम कर सकते हैं? Actually the answer is no. क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि क्या इस इंडिविजुअल के अंदर सिर्फ एक साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट है, दैट इज इंटेलिजेंस? नहीं, इसके अंदर और भी बहुत सारे साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स हैं। जैसे कुछ एग्जांपल्स लें, ये पर्सन थिंकिंग भी करता है, है ना, इस पर्सन की अपनी मेमोरी भी होगी। और मुझ, मैं ऐसा मान के चलती हूँ कि आपको ये कंसेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर है कि कभी भी किसी के भी अंदर कोई भी साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट ज़ीरो नहीं होता। मतलब if you से कि A person is very intelligent and B is not intelligent, ये कभी नहीं होगा। कुछ ना कुछ लेवल ऑफ इंटेलिजेंस तो उसके अंदर रहेगा ही, है ना। So nobody is zero on psychological attributes, उसके अंदर कुछ ना कुछ तो रहेंगी ही चीजें। अब इसके अंदर मान लेते हैं लर्निंग का प्रोसीजर भी होता होगा, ये परसीव भी करता होगा चीजों को, और भी ऐसे बहुत सारे कंसेप्ट्स होंगे। तो अगर मुझे इसके इंटेलिजेंस लेवल को मान लेते हैं, कोई भी एक पर्सन है, मुझे उसके अंदर देखना है कि कितना ज़्यादा इंटेलिजेंस लेवल है, तो मुझे बहुत सारे फैक्टर्स को कंसिडर करना होगा। जैसे उसका जेनेटिक्स किस एक तरीके का है, उसका एक्सटर्नल फैक्टर्स कौन-कौन से हैं जो उसकी लाइफ में जो है मतलब ऑन अ डेली बेसिस उसको अफेक्ट करते हैं, उसका फैमिली बैकग्राउंड भी देखना पड़ेगा, है ना। साथ मतलब फैमिली बैकग्राउंड का मतलब ये कि किस तरीके की फैमिली उसकी है, बैकग्राउंड तो नहीं बट उसकी फैमिली का एक मुझे देखना पड़ेगा नेचर कि किस तरीके का है, आ, उसके पेरेंट्स का इंटेलिजेंस लेवल कितना रहा, क्योंकि जेनेटिक्स एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आ, इसके साथ साथ में उसका थॉट प्रोसेस किस एक तरीके का है, क्या वो क्रिएटिव सोचता है या जस्ट नॉर्मल थिंकिंग या जस्ट लेमन थिंकिंग, मेमोरी किस एक तरीके की, ये सारी चीज़ों को जब मैं समझ पाऊंगी, उसके अंदर लर्निंग कैसी होती है, है ना, जब ये चीज़ों को मैं समझ पाऊंगी तब मुझे पता चलेगा कि इसके अंदर का इंटेलिजेंस लेवल कैसा है। Is it clear to you? कोई दिक्कत तो नहीं? जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जामिनेशन टाइम पे सभी स्टूडेंट्स बहुत हार्ड वर्क करते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करते हैं, बट स्टिल कुछ के मार्क्स बहुत कम आते हैं, ठीक है। मतलब मैं मान लेती हूँ कि फाइव स्टूडेंट्स हैं, इन फाइव में से दो ऐसे हैं जो बहुत हार्ड वर्क करते हैं, बहुत पढ़ाई करते हैं, बट मार्क्स उतने ज़्यादा अच्छे नहीं आते और इनका मॉरल जो है वो डाउन हो जाता है। अब मुझे देखना पड़ेगा कि ये दो बच्चों के मार्क्स क्यों नहीं आ रहे। मान लेते हैं इनमें से एक है ए, ओके। अब मुझे देखना है कि इसके मार्क्स क्यों नहीं आ रहे, तो क्या सिर्फ एक ही फैक्टर से मुझे पता चल पाएगा इंटेलिजेंस से? नहीं। क्या-क्या देखना पड़ेगा, इसकी मेमोरी कैसी है, है ना, आ, इसके अंदर थिंकिंग प्रोसेस कितना जो है किस तरीके से एक्टिव है, इसके अंदर लर्निंग होती किन प्रोसेसेस के थ्रू है, कौन-कौन सी मेथड्स के थ्रू है, इसका अंडरस्टैंडिंग लेवल किस तरीके का है, ये कैसे चीज़ों को परसीव करता है। ये मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल्स दे रही हूँ, ठीक है। इन सारी चीज़ों को देखने समझने के बाद में मुझे समझ में आएगा कि ये कितना ज़्यादा इंटेलिजेंट है और ये जो प्रिपरेशन में हार्डवर्क कर रहा है तो वो सही डायरेक्शन में है या नहीं है, वो मुझे इन साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स के थ्रू समझ में आ जाएगा। आ रहा है समझ में? तो ये मतलब मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ कि कोई भी पर्सन के अंदर साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, कोई एक या दो नहीं होते।
क्लियर? कोई एक या दो नहीं होते। मतलब अगर मैं आप ही की बात करूं और मैं आपसे बोलूं कि आप मुझे एक्सप्लेन करो, आप मुझे बताओ कि आपके अंदर क्या क्या साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स हैं, तो क्या आप मुझे गिनवा पाओगे? एक दो गिनवा पाओगे, बट आपके अंदर एग्जिस्ट बहुत सारे कर रहे हैं। ठीक है, आपको समझ में आएगा धीरे धीरे कैसे और कितने। Clear? So if you want to have a complete assessment of a person, you will need to assess uh, how he or she functions in various domains or areas such as cognitive, emotional, social, etc. है ना? मैं आपको एग्जांपल दे रही थी ना कि ये सारी चीज़ों में हमको देखना पड़ेगा कि उस पर्सन, जैसे आप किसी पर्सन का कंप्लीट असेसमेंट कर रहे हो उसके साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स का, या उस पर्सन का ही, उसको आप देखना चाह रहे हो कि इसके अंदर क्या क्वालिटीज़ हैं क्या नहीं है, ठीक है, तो आपको उसकी हर एक डोमेन में असेसमेंट करना होगा। उसका इमोशनल जो है पर्सपेक्टिव, मतलब एक इमोशनल डोमेन कैसा है, उसका सोशल डोमेन कैसा है, उसकी पर्सनल लाइफ किस एक तरीके की है, उसका कॉग्निशन कैसा है, उसकी थिंकिंग एबिलिटीज, ये सारा कुछ तब आपको समझ में आएगा कि उस पर्सन के अंदर कौन कौन से साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स प्रेजेंट हैं, अदरवाइज नहीं आएगा। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं यहां तक? समझ पा रहे हो ना धीरे धीरे? ठीक है। We will discuss in this chapter some important attributes that are of interest to psychologist. यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट की बात करेंगे, सभी की बात तो नहीं करेंगे, लेकिन कुछ की हम बात करेंगे जो साइकोलॉजिस्ट के लिए जानना भी इंपॉर्टेंट है और आपके लिए भी, ठीक है। So there have been so many attempts and these attributes are categorized on the basis of varieties of test used in the psychological literature. तो साइकोलॉजिकल लिटरेचर में जो भी टर्म्स वगैरह हम यूज करते हैं या जो भी हम एट्रीब्यूट्स को यूज करते हैं, साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को, उनको हम थोड़ा सा यहाँ पे कैटेगराइज करके समझने की कोशिश करेंगे। क्लियर? सबसे पहले हम बात करेंगे इंटेलिजेंस की। इंटेलिजेंस के बाद में हम बात करेंगे एप्टीट्यूड की, आपने सुने होंगे ये टर्म्स, इंटरेस्ट की, पर्सनालिटी की, वैल्यूज की, ठीक है। और इन फाइव टर्म्स को हम यहाँ पर हमारे इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे कि ये जो फाइव टर्म्स यूज होते हैं साइकोलॉजी के अंदर, आपने भी बहुत बार किए होंगे, उनका एक्चुअल में मीनिंग होता क्या है, ठीक है। तो जब भी हम इंटेलिजेंस लेवल की बात करते हैं तो हमारे माइंड में क्या चीजें आती हैं कि इंटेलिजेंस का मतलब ये कि इसका दिमाग कितना तेज चलता है, है ना। जनरली तो हम यही समझते हैं इंटेलिजेंस लेवल का मतलब कि इसका दिमाग बहुत तेज चलता है, इसकी मेमोरी बड़ी ही शार्प है, हम ऐसे इंटेलिजेंस को समझते हैं। But exactly what is intelligence? It is the global capacity to understand, global capacity, ठीक है। क्या है? Global capacity to understand the world, think rationally. देखो, एक understand, think rationally, use available resources effectively when faced with challenges. एक इंटेलिजेंट पर्सन कौन होता है? जो पूरे वर्ल्ड को समझने की या जिसके अंदर ग्लोबल कैपेसिटी होती है कि वो इस पूरे वर्ल्ड को अच्छे से समझ सकता है, क्या चीज़ हो रही है, क्यों हो रही है, ये इसको समझने की, अंडरस्टैंड करने की कैपेसिटी उसके अंदर होती है। दूसरा, वो रेशनली थिंक कर सकता है, मतलब जब भी वो थिंकिंग करेगा तो बस यूं ही थिंकिंग नहीं कर रहा होगा, बल्कि जब भी वो थिंकिंग कर रहा है तो हमेशा फैक्ट्स, ऑब्जर्वेशन, साइंस, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए क्या सही है, क्या गलत है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, तब उसको बोलते हैं वो पर्सन रेशनली थिंक करता है, हर एक एस्पेक्ट को देखते हुए, हर एक चीज़ को कंसिडर करते हुए। और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपके पास जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, आप हमेशा जब भी किसी चैलेंज को अपनी लाइफ में फेस करो तो उसको यूज़ करो। जैसे मान लो कि आप हाईली मोटिवेटेड पर्सन हो, ठीक है, और ये एक आपकी स्ट्रेंथ है कि आपका मोटिवेशन कभी डाउन नहीं होता। तो जब भी आपकी लाइफ में कोई ऐसी चीज हो जाए जहां पर आपको हर एक तरफ निगेटिविटी दिख रही है, हर एक तरफ बुराई दिख रही है, तो अपनी उस स्ट्रेंथ को यूज करो इस चैलेंज को फेस करने में। वो पर्सन इंटेलिजेंट होता है, ठीक है। तो इंटेलिजेंस बेसिकली ये एक चीज होती है, क्या क्या होती है साथ साथ में नोट करते हुए चलेंगे ताकि बाद में समझने में कोई दिक्कत ना हो और इजीली आपको चीजें क्लियर होती चले, नोट्स भी बनाते चलना साथ में, ठीक है। तो अभी मैंने आपको तीन चीजें बताई कि ये मैं आपको देती हूँ, ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। So if I am talking about intelligence, okay, so who is intelligent, which person is intelligent, who can understand world, the one who can understand the world, the one who can think rationally, the one who can think rationally, and the one who can use his resources. यहाँ पे resources से मतलब उसकी strength समझो, to face challenges. Clear? यहां तक कोई डाउट नहीं होगा, सिंपल सा कंसेप्ट था, है ना। इसको नोट करते चलना साथ साथ में। Now intelligence test provide a global measure of a person's general cognitive competence, including ability to profit from schooling. जो इंटेलिजेंस टेस्ट होते हैं वो एक ग्लोबल मेजर करते हैं पर्सन के जनरल कॉग्निटिव कॉम्पिटेंस को, है ना, जैसे including ability to profit from schooling. Generally, students having low intelligence are not likely to do so well in school related examinations, but their success in life is not associated only with the intelligence test scores. वो एक किसी महान व्यक्ति ने कहा है ना कि एक कागज का पन्ना मेरा आ, क्या मेरा फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकता, उसी की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। ये बोल रहे हैं कि देखो इंटेलिजेंस मैंने आपको क्लियर किया क्या होता है।
इंटेलिजेंस के अंदर हम ग्लोबल मेजर करते हैं, ग्लोबली बात करते हैं। फॉर्मल मेथड हम यूज करेंगे, है ना। कौन सी मेथड यूज करेंगे? फॉर्मल मेथड को यूज करेंगे। उस फॉर्मल मेथड के अंदर एक स्टैंडर्ड ऑब्जेक्टिव मेजरमेंट हमारा होगा, है ना, साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को लेके। तो अगर आप इंटेलिजेंस को मेजर कर रहे हो तो आप उसको ग्लोबल लेवल पे मेजर करते हो कि इंटेलिजेंस का कंसेप्ट होता क्या है। ऐसा नहीं कि एक पर्सन के लिए इंटेलिजेंस कुछ और है तो दूसरे पर्सन, पर्सन के लिए इंटेलिजेंस का मीनिंग कुछ और होता है। ग्लोबल मेजर करना, उस इंटेलिजेंस टेस्ट जो होते हैं वो ग्लोबली मेजर करते हैं पर्सन के जनरल कॉग्निटिव कॉम्पिटेंस को, मतलब कि इन जनरल उसका कॉग्निशन लेवल कैसा है, अंडरस्टैंडिंग हो, थिंकिंग हो, कोई भी चीज। कॉग्निशन आपको I hope so बहुत अच्छे से क्लियर है, what is actually cognition. Cognition देखो एक प्रोसेस होता है जिसमें आप चीज़ों को जानते हो, समझते हो, सोच सकते हो, लर्न कर सकते हो, आप मेमोराइज कर सकते हो चीज़ों को, है ना। ये सारी चीज़ों से मिलके कॉग्निशन होता है। आपके माइंड में जितनी चीज़ें होती हैं उसको हम कॉग्निशन से रिलेट करते हैं, ठीक है। तो एक पर्सन अपने जनरल उसका कॉग्निटिव कॉम्पिटेंस कैसा है, मतलब जैसे हम बात करें कि पूरे वर्ल्ड में ना जाने कितने स्कूल होंगे और उन स्कूल्स में ना जाने कितने स्टूडेंट्स एनरोल होते होंगे और ना जाने कितने स्टूडेंट्स बैक बेंचर्स होते होंगे, ना जाने कितने स्टूडेंट्स होंगे जिनके मार्क्स जो है वो बड़े ही कम आए हुए होंगे जब स्कूल में एग्जामिनेशंस कंडक्ट होते होंगे। बट क्या जो लोग, अ, क्लास में पीछे बैठते थे, बैक बेंचर होते थे, या जो भी स्टूडेंट्स के मार्क्स कम आते थे स्कूल एग्जामिनेशंस में, क्या ये कहा जा सकता है कि वो अपनी लाइफ में कभी सक्सेसफुल नहीं होंगे क्योंकि वो यहाँ अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए? क्या होगा आंसर? मेरे को जोर से आवाज आ रही है सबकी, नो, बिल्कुल बहुत तेजी से। <laughs> सो बेसिकली जो आपका इंटेलिजेंस होता है ना, वो इंटेलिजेंस टेस्ट क्या करते हैं, आपको ग्लोबल लेवल पे या ग्लोबली मेजर करते हैं एक पर्सन के कॉग्निशन को, कि आपके अंदर ये चीज़ें जनरली कैसी हैं। ऐसा नहीं कि आप किसी पर्टिकुलर टाइम पे या जब आपको कोई पर्सनल प्रॉब्लम हो जाती है तो उसको फेस आप बहुत अच्छे से कर लेते हो, लेकिन जब आपको इन जनरल आप देखते हो कि आपको किसी टीम का हेड बना दिया जाता है और वहाँ पे आप इंटेलिजेंटली वर्क नहीं कर पा रहे हो, तो you are not intelligent. आपको याद होगा ना प्रीवियस लेक्चर में हमने फॉर्मल इनफॉर्मल मेथड्स की बात करी थी कि आप फॉर्मल असेसमेंट करोगे या इनफॉर्मल असेसमेंट करोगे। साइकोलॉजिस्ट हमेशा क्या करते हैं, फॉर्मल असेसमेंट करते हैं। एक हम जो है ना एक स्टैंडर्ड बना के रखते हैं, तो उसी स्टैंडर्ड की यहाँ पर बात हो रही है कि ग्लोबली जनरली जितने भी पर्सन हैं उन सभी के अंदर अगर ये चीजें हैं, ठीक है, हमको देखने को मिल रही हैं, तो वो पर्सन इंटेलिजेंट होता है। और इंटेलिजेंस यही चीज होती है कि आप ये तीन चीज अच्छे से कर पा रहे हो, आप अच्छे से वर्ल्ड को समझ, अंडरस्टैंडिंग आपके अंदर अच्छी है, रेशनली आप सोच सकते हो, और आपके साथ में जब भी कोई प्रॉब्लम आती है या कोई चैलेंज आता है लाइफ में तो आप उसको बहुत ईजिली अपने रिसोर्सेज को यूज करके काम माइंड के साथ में अगर टैकल कर पाते हो, then you are intelligent. Clear आ रहा है यहाँ पर समझ में? और कोई एक ऐसा स्टूडेंट जो अपने पूरे 12th class तक में हमेशा फेल ही होता आया है या हमेशा एवरेज से पास होता हुआ आया है, तो वो पर्सन अपनी लाइफ में फेल <coughs> सॉरी <coughs> फेलियर ही होगा या फिर वो अपनी लाइफ में कभी कुछ अच्छा अचीव नहीं कर पाएगा या उसके अंदर इंटेलिजेंस लेवल नहीं है, हम ये नहीं बोल सकते, क्योंकि इंटेलिजेंस टेस्ट जो होते हैं वो ग्लोबल मेजर प्रोवाइड करते हैं। समझ में आ रहा है? क्लियर हो रहा है कि इंटेलिजेंस का बेसिक कंसेप्ट क्या है? बेसिक्स है ये, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। दूसरा कंसेप्ट है एप्टीट्यूड। सुना ये टर्म? एप्टीट्यूड का मतलब क्या होता है? Individuals underlying potential for acquiring skills. जब आप किसी स्किल को एक्वायर करना चाहते हो तो आपके जो अंदर पोटेंशियल ऑलरेडी है या जो पोटेंशियल आपके अंदर होता है जब आप किसी नई चीज को, नई स्किल को एक्वायर करना चाहते हो, उसे एप्टीट्यूड कहा जाता है। Like aptitude tests are used to predict what an individual will be able to do if given proper environment and training. जैसे मान लीजिए कि जस्ट टेक एन एग्जाम्पल, आप आईएएस बन जाते हो, आप आईएएस बनते हो तो आपको प्रॉपर ट्रेनिंग भी दी जाती है पूरा, और आपको बताया जाता है कि आईएएस में कैसे काम करना है, क्या सारी चीजें होंगी, सब सिखा दिया आपको, सब सिखा दिया कि कैसे काम करते हैं, क्या होता है, एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग। जब आप फील्ड पे जाओगे तो आप एग्जैक्टली किस तरह से वर्क करने वाले हो, क्योंकि अब यहाँ पर ना ही कोई गाइड कर रहा है, ट्रेनिंग आपकी ऑलरेडी हो चुकी है, अब आपको यहाँ पर वर्क करना है और उस वर्क करने में आप अपने पोटेंशियल को कितना ज्यादा यूज कर पाते हो, है ना, that is your aptitude. Clear? Individuals underlying potential for acquiring skills. जब भी a person with high mechanical aptitude can profit from appropriate training and can do well as an engineer. Similarly, a person having high language aptitude can be trained to be a good writer. जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल देती हूँ मैं आपको कि कोई पर्सन है जिसकी लैंग्वेज के लैंग्वेज पे कमांड बहुत अच्छी है, ठीक है, बहुत अच्छी लैंग्वेज है उसकी, तो अगर वो कोई बुक लिखता है, है ना, या कोई भी सॉन्ग कंपोज करता है, तो ऑब्वियस है कि वो अपने उस पोटेंशियल को, क्योंकि ये चीज़ उसके ऑलरेडी अंदर से है, तो उस एक पोटेंशियल को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर पाएगा, है ना। अग्रीड। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि आप हो, आपको डांसिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद है, आपकी हॉबी है कि आप जो है डांसिंग करना आपको बहुत अच्छा लगता है। अब अगर मैं आपको भरतनाट्यम सिखा दूं, ठीक है, तो आप और ज़्यादा अच्छे से मुझे उस चीज़, मतलब और ज़्यादा अच्छे से मुझे आपकी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, है ना। मतलब आपके अंदर कोई चीज़, आपके अंदर कोई पोटेंशियल है और उसको लेके आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड कर दी जाए या उसी चीज़ में आपको बोला जाए आप अपना करियर परस्यू करो, तो आप अपना हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड करोगे। ऐप तो यहाँ वही कहा जा रहा है कि जैसे कोई पर्सन है उसको बहुत अच्छा उसका मैकेनिकल एप्टीट्यूड है और अगर उस पर्सन को आप इंजीनियरिंग करने को बोलो तो ऑब्वियस है कि वो मतलब ट्रेनिंग वगैरह आप उसको प्रॉपरली प्रोवाइड करो तो वो पर्सन बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। मैं आपको अभी एग्जांपल दे रही थी कि कोई पर्सन आईएएस है उसको पूरी ट्रेनिंग वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कर दी, अब वो फील्ड पे आता है, ठीक है, तो वो किस तरह से काम करता है, अगर उसके अंदर ऑलरेडी उस एक चीज़ का पोटेंशियल होगा तो हमको उसकी परफॉर्मेंस 100% देखने को मिलेगी। लेकिन कोई ऐसा पर्सन है जिसके अंदर इंटरेस्ट लेवल की कमी है या हमको पोटेंशियल ही देखने को नहीं मिलता, तो वो पर्सन नहीं कर पाएगा, आप उसको कितनी ट्रेनिंग दे दो, है ना, क्लियर है। तो वो एप्टीट्यूड को रिफ्लेक्ट करता है। Aptitude refers to an individual's underlying potential for acquiring skill. Aptitude test जो होते हैं ना, उससे हम प्रिडिक्ट कर पाते हैं कि अगर किसी इंडिविजुअल को हम किसी एक प्रॉपर एनवायरनमेंट या ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के बाद में किसी एक सिचुएशन में प्लेस करेंगे तो वो पर्सन का बिहेवियर किस एक तरीके का होगा, ठीक है। Aptitude test are used to predict what an individual will be able to do if given proper environment and training. जैसे अगर आपको पता हो तो कि जो कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें एप्टीट्यूड टेस्ट वगैरह जो है मतलब वो भी कंडक्ट किए जाते हैं। तो जैसे उसमें आपको कोई सिचुएशन दे दी जाती है, पहले आपको पूरा मतलब ट्रेनिंग वगैरह आपको बताई जाती है कि कैसे जो है आप, आप जिस, जैसे मान लीजिए आप कोई जॉब करने जा रहे हो तो आपको बताया जाएगा कि आप उस जॉब में आ, क्या क्या आपको करना है, क्या क्या सारे काम आपको दिए गए हैं। मान लेते हैं, जस्ट टेक एन एग्जाम्पल कि आ, कोई फॉरेन से हमारे यहाँ पर कोई फॉरेन मिनिस्टर आया हुआ है, ठीक है, मान लेते हैं चाइना से कोई फॉरेन एम्बेसी जो है हमारे यहाँ पर आई हुई है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग कंडक्ट की जाने वाली है और उसमें आप उसको लीड करने वाले हो, ठीक है, उसमें आप जो हो उसको लीड करने वाले हो, ठीक है। अब आपका इंपॉर्टेंट रोल है, बिल्कुल है कि नहीं है, है ना। आ, या फिर एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अनदर टेक अनदर एग्जाम कि एग्जाम्पल कि आप किसी कंपनी में जॉब करते हो, ठीक है, आप किसी कंपनी में जॉब करते हो और उस कंपनी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग रखी गई है, ठीक है, जितने भी हायर मतलब लेवल के सारे मैनेजमेंट वगैरह या जो भी है सबने मिलके एक मीटिंग रखी गई है, उस मीटिंग में आपका होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आप ऑलरेडी घर से निकलने में लेट हो गए हो, ट्रैफिक वगैरह भी आपको मिल ही गया था, ऑलरेडी आप लेट हो और आप किसी एक ऐसे शॉर्टकट ले लेते हो कि किसी शॉर्टकट से जो है मैं निकल जाता हूँ फटाफट। अब वहां पर आप देखते हो कि कोई पर्सन है जो प्रॉब्लम में फंस चुका है, ठीक है, आप देखते हो कोई पर्सन है प्रॉब्लम में फंस चुका है, उसको हेल्प की ज़रूरत है, तो ऐसी एक सिचुएशन में आप हेल्प करोगे या फिर आप अपने काम पर पहले फोकस करोगे, क्योंकि आपकी मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है या जो फॉरेन मिनिस्टर आए हैं उनके साथ में इन्वॉल्व होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसी एक सिचुएशन में आप क्या चीज़ करोगे, तो वहां पर आपके एप्टीट्यूड को टेस्ट किया जाता है कि आप हेल्प करने के लिए जाओगे और अपनी पूरी मीटिंग वगैरह को खराब करोगे तो उससे पूरे जितने लोग हैं सबका नुकसान होने वाला है, या फिर आप जो है उस पर्सन को छोड़ोगे कि एक पर्सन है उसको हेल्प कोई भी कर देगा, मैं पहले अपना काम करने जाता हूँ। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, लाइक हमारे एथिक्स होते हैं, हमारा एप्टीट्यूड होता है, ये चीज़ें बताती हैं कि किसी इंडिविजुअल को ट्रेनिंग प्रॉपर देने के बाद में प्रॉपर एनवायरनमेंट में अगर जो है Are used to predict what an individual will be able to do if given proper environment and training. तो वो फिर आप किसी सिचुएशन में किस तरह से आप रिएक्ट करोगे, आपका अंडरलाइंग पोटेंशियल जो होता है ना, उस एक चीज को यहाँ पर जज किया जाता है। That is the aptitude of a person. आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा है तो अभी धीरे धीरे और भी आ जाएगा। I hope so clear हो गया होगा, बट अगर फिर भी कोई चीज़ है तो क्लियर हो जाएगी, ठीक है। Uh, third one is interest. Now what is interest? So interest is an individual's preference for engaging in one or more specific activities relative to others. देखो अभी हमने किसी एक चीज़ की बात करी, एप्टीट्यूड की। एप्टीट्यूड क्या है कि किसी गिवन सिचुएशन में अंडर ट्रेनिंग आप किस तरीके से जो है आ, मतलब आपकी एबिलिटी जहां पर शो होती है, एक तरीके से नेचुरल एबिलिटी, आपकी अपनी योग्यता, आपका अपना कौशल क्या होता है, that is your aptitude, है ना। जो मैं आपको बताई थी कि डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में, सर्कमस्टांसेस में आप कैसे रिएक्ट करोगे, तो वो डिपेंड करता है कि आपकी अपनी नेचुरल एबिलिटी क्या है, है ना। आ, इसी से रिलेटेड इंटेलिजेंस होता है, इंटेलिजेंस की बात हमने करी। अब बात है इंटरेस्ट की। इंटरेस्ट बेसिकली इंडिविजुअल का प्रेफरेंस होता है, ठीक है। देखो तीन चीज की बात अभी तक कर चुके हैं, मैं रिलेट कर रही हूँ सारी चीजों को क्योंकि इन्हीं को मिला के साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स बनते हैं और यही साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को हम एसेस करते हैं, है ना, जिसके थ्रू हमको एक पर्सन के बारे में पता चलता है। तो हमने जैसे बात करी इंटेलिजेंस की, है ना, कि इंटेलिजेंस का मतलब ये होता है कि आप अपना वर्ल्ड समझ सकते हो, थिंक कर सकते हो। यहीं पर अगर मैं बात करूं एप्टीट्यूड की, तो एप्टीट्यूड क्या है? Your, uh, in one or two words if I say, it is the natural ability to do. आपके अंदर क्या एबिलिटी है, आप क्या चीज कर सकते हो, आपका अपना योग्यता, आपकी अपनी कौशल, आप क्या कर सकते हो, आपकी जो नेचुरल एबिलिटी है वो डिपेंड करती है कि आप किस तरीके से आपकी थिंकिंग वगैरह चलती है, आ, कैसी आपकी अपब्रिंगिंग हुई, ये सारी चीजों पर। Next comes interest. इंटरेस्ट का मीनिंग हम सबको पता है, है ना, बैंक वाला इंटरेस्ट नहीं, बट कौन सा इंटरेस्ट, जहां पर भी हम जिस चीज को प्रेफर करते हैं। जैसे आप में से बहुत लोगों का इंटरेस्ट होगा Psychology लेने में एज अ सब्जेक्ट कि मैं इसको चूज करूंगा, मुझे ये इंटरेस्टेड लगता है, so that is your preference. Interest क्या होता है? आपका प्रेफरेंस, पर प्रेफरेंस रिलेटिव टू अदर्स। मतलब क्या हो गया यहाँ पे? मतलब ये हो गया कि चॉइसेस तो बहुत सारी थी आपके पास में, Psychology भी ले सकते थे, सोशियोलॉजी भी ले सकते थे, फिजिकल एजुकेशन भी ले सकते थे, बहुत कुछ था, बट आपने प्रेफर किया कि मुझे Psychology ही चाहिए। तो एक इंडिविजुअल जब किसी चीज के लिए प्रेफर करता है मोर स्पेसिफिक एक्टिविटीज पर रिलेटिव टू अदर्स।
जब भी हम असेसमेंट करते हैं इंटरेस्ट ऑफ स्टूडेंट्स की, तो हम उसमें देखते हैं कि मतलब क्या चीज़ें हमको हेल्प करती है कि जैसे हम स्टूडेंट्स को एसेस कर रहे हैं, उनको मेजर कर रहे हैं उनके साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को, तो हम इसमें एक एग्जांपल ले सकते हैं कि जैसे आप कौन से कोर्स को पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो और कंफर्टेबल भी हो। Knowledge of interest helps us in making choices that promote life satisfaction and performance on jobs. जैसे मैंने आपको एक और एग्जांपल दिया था प्रीवियस लेक्चर में और अभी भी कि आपको डांसिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन आपको कोई बोले कि आप डांसिंग करो, ठीक है, तो उसमें आपका इंटरेस्ट लेवल है ही नहीं, तो आप इफेक्टिवली परफॉर्म नहीं कर पाओगे, ना ही आपका मन लगेगा। इसका बिल्कुल उल्टा कर दो, जिस चीज़ को करने में आपका मन होता है, आपका इंटरेस्ट होता है, उस काम में आप ज़्यादा सेटिस्फाइड होते हो, आप खुश होते हो और आप जॉब्स भी, अपने जॉब जो भी काम कर रहे हो उसको बहुत अच्छे से परफॉर्म करते हो। तो दैट इज योर इंटरेस्ट. समझ में आ रहा है? सारी चीज़ों को रिलेट करेंगे हम लास्ट में। Next is personality. Personality क्या होती है? क्या होती है पर्सनालिटी? आप बोलोगे जिसके मतलब बढ़िया बाइसेप ट्राइसेप हैं या जो भी बड़े से जो है फिट सी, मतलब लड़कियों को ऐसा लगेगा कि may be fit zero figure, ऐसा कुछ होता है क्या पर्सनालिटी? या क्या होती है personality exactly? Personality refers to relatively enduring characteristic of a person that make her और him distinct from others. Personality वो होती है जो आपको किसी दूसरे से अलग बनाती है, जो आपके कैरेक्टरिस्टिक्स को शो करती है। Personality test try to assess an individual's unique characteristics, like for example whether one is dominant or submissive, outgoing or withdrawn, moody or emotionally stable, etcetera. जैसे जस्ट टेक एन एग्जांपल, कोई पर्सन है एक्स वाई जेड जो भी है, ठीक है, उसकी पर्सनालिटी हम बोलते हैं कि वो बहुत ही स्ट्रांग पर्सनालिटी है उसकी। अब हम बोलते हैं स्ट्रांग पर्सनालिटी का मतलब बिल्कुल भी बाइसेप ट्राइसेप नहीं। कैसी स्ट्रांग पर्सनालिटी? वो अपनी बात को बहुत अच्छे से रखता है, कंस्ट्रक्टिव वे में बोलना, समझते हो ना, कंस्ट्रक्टिव वे में। जैसे हम बोलते हैं ना कि जब भी आपको याद हो तो इलेवेंथ क्लास में हमने पढ़ा था कि जब भी आपको गुस्सा आए तो अपने गुस्से को भी कंस्ट्रक्टिव वे में एक्सप्रेस करो ताकि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल कर सको। याद है? नहीं है? ठीक है, अगर देखो याद है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं। But what is constructive way कि जैसे for example, just take an example, आप किसी बात से, किसी पर्सन की कोई बात से सहमत नहीं हो, बिल्कुल भी सहमत नहीं हो। जैसे मान लेते हैं हम दोनों की ही बात चल रही है और मैं आपसे कहती हूँ कि जस्ट टेक एन एग्जाम्पल, ठीक है, मैं आपसे कहती हूँ कि जिस सिटी में आप रहते हो, मान लो आप भोपाल सिटी में रहते हो, भोपाल आपकी फेवरेट जगह है, ठीक है, मान लेते हैं। अब मैं आपसे बोलूं कि भोपाल जो है ना, वहाँ का एनवायरनमेंट बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी सेफ प्लेस नहीं है और यहाँ पे कोई भी पर्सन जो है वो सर्वाइव ही नहीं कर सकता, कुछ भी यहाँ पे एंटरटेनमेंट के लिए नहीं है और बिल्कुल अच्छी जगह नहीं है। अब भाई देखो, दो चीज़ें हो सकती हैं। एक तो आपको भोपाल से प्यार है, आपको अपनी सिटी से, मतलब देखो मैं भोपाल में हूँ तो मैं आपको बता रही हूँ, अदरवाइज आप जहाँ भी हो, जिस भी सिटी में हो, आपको अपनी सिटी से प्यार है, ठीक है। अब अगर मैं आपको ऐसी बात बोलूंगी तो आपको गुस्सा आएगा। हो सकता है आप बोलो कि आप ना फालतू बातें मत करो, आप मतलब कोई भी पर्सन है अगर ऐसा आपसे बोलेगा तो आप उसको ये बोलोगे ना कि आप फालतू बात कर रहे हो, अब मैं आप बिल्कुल भी आपकी बात सही नहीं है, आप अपनी सिटी में चले जाओ, आप छोड़ के चले जाओ, आप क्यों रह रहे हो यहाँ पे, ठीक है। एक ये रिएक्शन होता है, एक ये रिएक्शन होता है। एक दूसरा रिएक्शन होता है जो होता है कंस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव कैसा होता है कि I disagree with your points, मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूं, मेरे लिए मेरी सिटी बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छी है, आपके लिए नहीं होगी, मैं आपके डिसीजन को रिस्पेक्ट करता हूं या मैं आपकी जो भी थिंकिंग है मैं उसको रिस्पेक्ट करता हूं, बट मेरे लिए मेरी सिटी अच्छी है। तो आपने बता भी दिया कि आप उसकी बात को नहीं सुनना चाह रहे हो कंस्ट्रक्टिव वे में, दोबारा वो आपसे ये चीज बोलेगा भी नहीं, ठीक है। और आपने उसको बता भी दिया कि आप अपनी सिटी से कितना प्यार करते हो। आ रही कोई बात समझ में? जनरली होता क्या है, बहुत बार जब हम चीजों में डिसअग्री होते हैं ना, अपार्ट फ्रॉम this दो मिनट, कि जब भी हम चीजों में डिसअग्री होते हैं हम बहुत ही अग्रेसिव होके फ्रस्ट्रेशन के साथ में किसी चीज को बोलते हैं, और जब भी हम इस तरह से बोलते हैं हमारी बात को कोई नहीं सुनता। जैसे मैं आपको दो लोगों के एग्जाम्पल देती हूँ। एक वो पर्सन जो हमेशा उसको कोई भी कुछ भी बोलता है तो चिल्ला के रिएक्ट करे या हमेशा अग्रेसिव वे में बोले, भले अच्छी बात बोल रहा है लेकिन अगर चिल्ला के बोल रहा है, अग्रेसिव वे में बोल रहा है, गुस्से के साथ में बोल रहा है, तो उसकी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट होगी, ना कि वो क्या बोलना चाह रहा है। अभी मान लो मैं आपको एकदम गुस्से में चिल्ला चिल्ला के पढ़ाने लग जाऊं, तो आपका पहला जो एक मतलब वो एक चीज जो आपको समझ में आएगी ना मेरे बारे में, वो ये आएगी कि मैडम कितना गुस्सा करके पढ़ाती है, मैं जो पढ़ा रही हूँ वो तो छोड़ ही दो, वो उस पर तो ध्यान आपका जाएगा ही नहीं, ठीक है। एक दूसरा पर्सन होता है जिसको गुस्सा भी आती है, जो बहुत सी चीज़ों से डिसअग्री भी होता है, लेकिन हमेशा अपनी बात को ऐसे रखो, हमेशा अपनी बात को ऐसे बोलो कि सामने वाले को भी आप बिल्कुल मतलब उसको भी आप वो नहीं कर रहे हो कि वो एकदम से भड़क जाए, और आप बोलो भी ऐसे कि आपने अपनी बात भी कह दी और सामने वाले को बुरा भी नहीं लगा, ठीक है। वो होता है कंस्ट्रक्टिव वे, किसी भी चीज को कहने का, अपनी बात को रखने का, अपने गुस्से को भी जाहिर करने का। हमेशा कंस्ट्रक्टिव वे को अपनाओ। ये चीज आपकी पर्सनालिटी को रिफ्लेक्ट करती है, ये दिखाती है कि आपका अपने इमोशंस को आपने कितना कंट्रोल करके रखा है, आपके इमोशंस में स्टेबिलिटी है, ठीक है। आपके जो इमोशंस हैं वो स्टेबल है। जो पर्सन इमोशनली स्टेबल होता है वो पर्सनल, वो पर्सन इमोशनली इंटेलिजेंट होता है, ठीक है। आपको अगर पता होगा जैसे कोई पर्सन डोमिनेंट है, ठीक है, कोई पर्सन सबमिसिव है। आपने कभी देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा अपनी पावर को बनाए रखना चाहते हैं। हम लोग ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते, हम हमेशा चाहते हैं कि सब इक्वली ट्रीट हों, है ना। तो ह-, हमारी जो पर्सनालिटी होती है ना, बेसिकली वो क्या एक चीज़ होती है जो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स को रिफ्लेक्ट करती है। Personality is something that is reflecting your characteristics and making you distinct from other person. अब मैंने आपको दो लोगों का एग्जाम्पल दिया, एक पर्सन जो बहुत ही, अ, गुस्से में बड़ा ही अग्रेसिव हो जाता है, एक ऐसा पर्सन है जो गुस्से को कंस्ट्रक्टिव वे में एक्सप्रेस करता है। आप क्या बनना चाहोगे, कंस्ट्रक्टिव तरीके से एक्सप्रेस करोगे या वैसे ही मार धाड़ चिल्ला चोट, ठीक है। तो वो आपकी पर्सनालिटी को शो करता है। आप कैसे बात करते हो, आपके बात करने से पता चलता है कि आपका नेचर किस एक तरीके का है। आपके मतलब बहुत सारी चीज़ों से, ये सारी चीज़ें मिलके आपकी पर्सनालिटी को दिखाती हैं। और आपका जो, अ, एक तरीके से जो आपका पूरा फिजिकल, अ, अटायर बोलें या ये बोलें कि जिस तरीके से आप पूरे फिजिकली दिखते हो और जैसे तरीके से आप रहते हो, जिस तरीके से आप बात करते हो, जिस तरीके से आप बैठते हो, उठते हो, ये चीज़ें आपकी पर्सनालिटी को दिखा देती हैं, ठीक है। मतलब आप अभी Psychology पढ़ोगे ना तो आपको सबकी पर्सनालिटी समझ में आने लग जाएगी कि कौन कैसा पर्सन है। तो जनरली हम जब भी पर्सनालिटी को टेस्ट करते हैं तो हम ये चीज़ें देखते हैं कि वो पर्सन डोमिनेंट है या वो पर्सन सबकी सुनने वाला है, वो पर्सन आउटगोइंग है, वो, अ, एक्सट्रोवर्ट है या वो पर्सन इंट्रोवर्ट है, वो पर्सन बहुत मूडी है या उसका अपने इमोशंस पे कंट्रोल है। ये चीज़ें पर्सनालिटी को दिखाती हैं, ठीक है। पर्सनालिटी इज नॉट अबाउट डोले शोले बना के घूमना या जीरो फिगर बना लेना, personality is all about this. Getting my point? Okay, now personality assessment helps us to explain an individual's behavior and predict how he or she will behave in future. यही बात मैं अभी आपको बता रही थी कि जो हमारी पर्सनालिटी होती है ना, वो हमारे बिहेवियर को दिखाती है और हमारे बिहेवियर से हम, मतलब किसी भी पर्सन के बिहेवियर से आप प्रिडिक्ट कर सकते हो कि वो फ्यूचर में कैसा होगा। जैसे मान लो एक एग्जाम्पल लो, आप हो, आपके फ्रेंड्स हैं, ठीक है, और, अ, मान लो आप किसी दिन बाहर घूमने जाते हो, नई नई फ्रेंडशिप आप सबकी हुई है, अ, मान लेते हैं कि आपने स्कूल चेंज किया है तो तीन चार लोगों की नई फ्रेंडशिप हो गई है, आप भी उसी में इन्वॉल्व हो, आप लोग कभी क-, कहीं बाहर ऐसे ही घूमने जाते हो, पिकनिक मनाने या ट्रिप पे जाते हो, तो आप सबसे मिलते हो। अभी आप नए हो, ठीक है, आप नए हो, आपने किसी स्कूल में एडमिशन लिया है, वहाँ पे आपके न्यू फ्रेंड्स बने, मान लेते हैं चार फ्रेंड्स बने, टोटल आप लोग फाइव लोग हो गए, ठीक है। अब आपका तो नेचर ऐसा है कि सबके साथ में घुल मिल के रहना है, हँसी मजाक करना है, खुश रहना है, ठीक है, लेकिन आप देखते हो कि कोई पर्सन है जो हर बात पे चिल्लाता है या गुस्सा करता है या हमेशा अग्रेसिव वे में बोलता है और हमेशा अपने आप को सुप्रीम, अपने आप को पावरफुल दिखाना चाहता है, तो एक दो बार ही देखने पे उसके बात करने के तरीके से, उसके बोलने के तरीके से, रहने के तरीके से आपको समझ में आ जाएगा कि इस पर्सन का बिहेवियर कैसा है, बिल्कुल आ जाएगा। हाँ, पहली बार में आप किसी को एकदम से जज नहीं कर पाते हो, बट धीरे-धीरे करके आपको समझ में आ जाता है। बहुत धीरे भी नहीं, एक दो बार की मीटिंग में आपको समझ में आ जाता है, है ना।
तो वहाँ से आपको ये पता चल जाता है कि ये पर्सन फ्यूचर में भी ऐसा ही बिहेव करेगा, तो इसके साथ इसकी पर्सनालिटी किस एक तरीके की है, है ना। तो पर्सनालिटी टेस्ट करके और या पर्सनालिटी असेसमेंट, पर्सनालिटी को मेजर करके हम एक्सप्लेन कर सकते हैं एक इंडिविजुअल के बिहेवियर को। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? तो समझ में आया पर्सनालिटी क्या है, जो आपको किसी दूसरे पर्सन से डिस्टिंक्ट बनाती है। हर एक पर्सन की पर्सनालिटी अलग होगी, ठीक है, सब सेम पर्सनालिटी के नहीं होते। क्लियर? तो वो पर्सनालिटी होती है जो आपके कैरेक्टरिस्टिक्स को दिखाती है, आपको एक दूसरे से अलग बनाती है। And the last one are values. Values क्या होते हैं? ठीक है, आप लोग के अंदर है क्या वैल्यूज वगैरह कि नहीं है? वैल्यूज हैं आपके अंदर, ठीक है। क्या होती है वैल्यूज? कि जहां पर हम कुछ आइडियल मॉडल ऑफ बिहेवियर या इन सारी चीजों के लिए कुछ बिलीफ्स को अपने अंदर रखते हैं। क्या मतलब है कि values are enduring beliefs about an ideal mode of behavior. A person having a value sets of a standard for guiding his or her reaction, actions in life and also for judging others, है ना? In value assessment, we try to determine the dominant values of a person like political, religious, social or economic. जैसे मैं अभी आपको पर्सनालिटी के एग्जाम्पल्स दे रही थी, है ना। मैंने आपको क्या एग्जाम्पल दिया कि आप हो और आप कैसे पर्सन हो, आप हो कि आप हमेशा सबके साथ घुल मिल के रहते हो, हमेशा सब सबके साथ हंसी मजाक करते रहते हो, खुश रहना पसंद करते हो और इसी के थ्रू पॉजिटिविटी आपके अंदर आती है। तो आपकी जो वैल्यूज़ हैं एक तरीके से वो ये भी हैं कि जो भी पर्सन अग्रेसिव है या जिस भी पर्सन के अंदर थोड़ी बहुत भी नेगेटिविटी या नेगेटिव इमोशंस देखने को मिलते हैं, उस पर्सन के साथ में बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करने से मेरा भी माथा ख़राब हो जाएगा, मुझे भी जो है नेगेटिव चीज़ें माइंड में आने लगेंगी, तो मुझे उस पर्सन के साथ में उतना ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करना है। ये आपका वैल्यू सिस्टम है, ये आपका बिलीफ सिस्टम है, है ना। तो आपकी वैल्यूज़ क्या होती हैं, आपके जो अपने एक तरीके से बोलते हैं ना, आपके अपने मूल्य, जिन चीज़ों पर आप ट्रस्ट करते हो और उन्हीं पर आप अपनी लाइफ को जो है लीड करते हो। तो जब भी हम किसी पर्सन के वैल्यू सेट्स की बात करते हैं या जब भी एक पर्सन के पास में वैल्यू सेट्स होते हैं, तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि वो अपने लाइफ में कैसे क्या एक्शंस करने वाला है या वो जो पर्सन है वो कैसे दूसरों को जज करेगा, and also for judging others. जब भी आप किसी वैल्यू असेसमेंट करते हो तो हम जनरली, अ, किसी पर्सन की वैल्यूज़ की बात करते हैं कि उसके अंदर किस तरह के बिलीफ सिस्टम है, उसकी क्या वैल्यूज़ हैं, उसके क्या मूल्य हैं, है ना, कि उसकी लाइफ किस एक तरीके की है। हम सभी की लाइफ में कुछ वैल्यूज़ होती हैं ना, कुछ बिलीफ्स होते हैं जिनको मान के ही हम हमेशा अपनी लाइफ में आगे चलते हैं, हमेशा आगे बढ़ते हैं। तो कुछ उन वैल्यूज़ को अपनी लाइफ में मान के चलना, बिलीव करते हुए फिर अपनी लाइफ को आगे लीड करना, एक आइडियल मोड ऑफ बिहेवियर के लिए। आइडियल मोड ऑफ बिहेवियर का मतलब समझे हो ना कि अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था पर्सनैलिटी के अंदर, तो हमारी लाइफ में अपनी वैल्यूज होती हैं, जिन वैल्यूज को ध्यान में रखते हुए हम हमेशा काम करते हैं। जैसे आपके अंदर एक वैल्यू है कि कभी भी चोरी नहीं करनी है। अगर मैंने कभी चोरी करी तो वो मेरी पर्सनालिटी को दिखा देगा कि मैं कैसा पर्सन हूँ, ठीक है। तो हमारी वैल्यू कि हम कभी भी चोरी नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है? ये वैल्यूज होती हैं। तो पांच चीजों को डिस्कस किया, एक बार पर्सनालिटी और वैल्यूज को भी थोड़ा सा नोट कर लें, ठीक है। देखो, एक हमने बात करी किसकी? पर्सनालिटी की। पर्सनालिटी क्या है? कैरेक्टरिस्टिक्स आपके अपने जो आपको एक दूसरे से अलग बनाते हैं। क्या बनाते हैं? डिस्टिंक्ट। और लास्ट हमने बात करी किसकी? वैल्यूज की। वैल्यूज क्या होती हैं? एक तरह का बिलीफ सिस्टम मान लो, जिसके ऊपर हम अपनी लाइफ को लीड करते हैं। क्लियर? अब हमने यहां पर इन फाइव एट्रीब्यूट्स के बारे में डिस्कस किया, ठीक है। क्लियर है? मुझे बताओ यहां तक समझ में आया? जो भी मैंने आपको बताया, जो भी समझाया, जो भी पढ़ाया, वो क्लियर हुआ? अभी हम रिलेट करेंगे इन सारी चीजों को, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि क्लियर हो रहा है कि इंटेलिजेंस क्या होती है। अब इंटेलिजेंट का मतलब जानते हो ना, इंटेलिजेंस लेवल क्या है? ग्लोबल लेवल पे मेजर करते हैं। एप्टीट्यूड समझते हो, आपकी अपनी natural ability to do something. Interest आपका प्रेफरेंस क्या है, चॉइसेस होंगी उसमें से आप प्रेफरेंस बनाओगे, that is your interest. Personality आपके अपने कैरेक्टरिस्टिक्स, वैल्यूज आपका अपना बिलीफ सिस्टम। अब आप बताओ आपके अंदर ये सारी चीजें हैं, है? हम सबकी अपनी एक पर्सनालिटी होती है, धीरे धीरे ग्रो करती है, हम सबकी एक पर्सनालिटी होती है। हमारे अंदर एप्टीट्यूड भी है, नेचुरली एबिलिटी है कि हम चीज़ों को कर सकते हैं, छोटे से छोटा काम हो या बड़े से बड़ा काम हो। क्योंकि जब हम Psychology में एट्रीब्यूट्स की बात करते हैं तो सिंपल से सिंपल और बड़े से बड़ा, जैसे कि आ, किसी स्टिमुलस को देख के आपका क्या रिएक्शन होता है या फिर आपके अंदर हैप्पीनेस लेवल कितना है, तो हर एक चीज को मेजर किया जाता है साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट के अंदर। तो हमारे अंदर एप्टीट्यूड भी है, है ना, हम सभी के अंदर एप्टीट्यूड है, इंटरेस्ट है हमारे, इंटेलिजेंस लेवल भी है और हमारी अपनी वैल्यूज भी हैं। तो अब मान लेते हैं कि जो स्टार्टिंग में एक एग्जांपल लिया था, सबसे स्टार्टिंग में, कि कोई स्टूडेंट है जो हार्डवर्क करने के बाद भी एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स स्कोर नहीं कर पा रहा है, तो उसके पीछे क्या कारण है, उसके साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट को जानना होगा। तो उसके साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट को जानने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों को जानना होगा। आपको उसका इंटरेस्ट जानना होगा, है ना, आपको उसके अंदर इंटेलिजेंस लेवल जानना होगा, आपको उसका एप्टीट्यूड कैसा है, that is his natural ability to do, वो भी समझना होगा। थोड़ा सा उसकी पर्सनैलिटी के बारे में आप जानोगे और वैल्यूज के बारे में जानोगे तो आपको पता चलेगा कि वो स्टूडेंट है कैसा। तो अब मुझे बताओ, क्या हम सिर्फ किसी एक साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट को यहाँ पर यूज करके किसी मतलब असेसमेंट कर पा रहे हैं साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट का? ऑब्वियसली not, जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था। क्लियर? तो हम यहाँ पर असेसमेंट किसी एक एट्रीब्यूट को लेके नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिविजुअल्स के अंदर ढेर सारे साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स होते हैं और ये सब मिक्स होते हैं। आप सोचो, मैंने आपको सिर्फ पांच बताए हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे होते हैं जिनकी तो अभी हमने बात ही नहीं करी। क्लियर? तो जब भी हम किसी साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट को एसेस करना चाहते हैं तो हमेशा हमको क्या एक चीज़ करनी होती है, हमको उसमें हर एक चीज़ के मिक्सचर को अच्छे से समझना होता है, तभी हम फॉर्मली और एक प्रॉपर स्टैंडर्ड तरीके से एट्रीब्यूट्स को असेस कर पाएंगे, असेसमेंट उनका जो है कर पाएंगे। क्लियर? तो ये कुछ डोमेन्स हैं साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स की जो आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट है कि लाइक इंटेलिजेंस क्या होता है, पर्सनालिटी क्या होती है। और अब क्योंकि जान चुके हो और आप Psychology के स्टूडेंट्स हो तो ट्राई टू मेंटेन इट, है ना। इन चीज़ों को समझो और अपनी लाइफ में इसको इम्प्लीकेट करना, ऑब्जर्व करना शुरू कर दो। देखो लोगों की पर्सनालिटी कैसी होती है, उनके पर्सनालिटी ट्रेट्स को समझने की कोशिश करो। आप Psychology के स्टूडेंट्स हो, आप नहीं करोगे तो कौन करेगा ये चीज़ें, ठीक है। तो देखो, समझो कि लोगों की पर्सनालिटी किस एक तरीके की है, उनके फीचर्स को जानने की कोशिश करो। ये चीज़ें, क्योंकि देखो मैं आपको बताऊँ एक चीज़, हम जब क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहे थे तो जो भी चीज़ें हम पढ़ते थे, मैं उसमें आपको बोलती थी कि आप ना हर एक चीज़ को अपने ऊपर अप्लाई करके देखो, आप सेल्फ डिस्कवरी करो, क्योंकि जब आप खुद को जानोगे तब आप वर्ल्ड को जान पाओगे। तो अभी आप इलेवेंथ क्लास में खुद को बहुत हद तक शायद जान चुके हो, तो अभी थोड़ा-थोड़ा असेसमेंट करना स्टार्ट करो चीज़ों को, ठीक है। थोड़ा Psychology को प्रैक्टिकल लाइफ में उतारो और देखो, ऑब्जर्व करो अपने आसपास में। आपको याद होगा एक चीज़ हमने पढ़ी हुई है पहले इलेवेंथ क्लास में कि अपने माइंड को जितना ज़्यादा अपने वर्क में बिजी रखोगे उतना ज़्यादा आपके अंदर पॉजिटिविटी रहेगी, उतने ज़्यादा नेगेटिव इमोशंस आपके अंदर ग्रो नहीं करेंगे, क्योंकि आपके पास में, अ, बेमतलब की चीज़ें सोचने का टाइम नहीं होगा, आप अपने वर्क में इतना ज़्यादा बिजी हो, ठीक है। तो जैसे आपको याद हो, मतलब पता होगा कि बच्चों को बोला जाता है या ज-, जैसे आपके एज के भी जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्हें बोला जाता है कि अभी आपकी एज पढ़ाई करने की है तो आप पढ़ाई करो। तो जब भी जो भी काम कर रहे हो उसमें इतना ज़्यादा इन्वॉल्व होके उस चीज़ को करो कि आप मास्टरी कर लो उसके ऊपर, ठीक है। और जब आप उन चीज़ों में इन्वॉल्व रहोगे तो आपका माइंड जो है ना वो इधर उधर नहीं जाएगा, आपका माइंड पर आपके कंट्रोल होगा। और माइंड पे कंट्रोल करना सबसे बड़ी चीज़ होती है। जिसने अपने माइंड पे कंट्रोल कर लिया ना, सब कुछ अब समझो उसके हाथों में है, ठीक है। तो वो एक चीज़ करने की कोशिश करो, हमेशा कोशिश करो कि कितना जो है अपने वर्क में आप अच्छा कर सकते हो। अब आप Psychology पढ़ रहे हो तो उस चीज़ को अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई करो, देखो ये चीज़ें कहाँ होती हैं, कैसे होती हैं, जो इंटेलिजेंट पर्सन है उसकी क्या क्वालिटीज़ होती हैं, इन चीज़ों को एनालाइज करना सोचो। अब ऐसा नहीं कि इंटेलिजेंस की कोई क्वालिटी नहीं दिखी तो घोषित ही कर दिया कि ये पर्सन इंटेलिजेंट नहीं है, ऐसा नहीं है। आपको इवेल्युएट करना है, आपको क्या करना है, ब्रेन स्टॉर्मिंग।
क्या करना है आपको? ब्रेन स्टॉर्मिंग। ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होता है बताओ, कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ मुझे जब तक मैं लिख रही हूं कि ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होता है, फटाक से। सो बेसिकली ब्रेन स्टॉर्मिंग एक ऐसी चीज होती है जहां पर हम थिंक करते हैं, हम सिर्फ सोचते हैं, और जब हम थिंक करते हैं तो हम ये थिंक नहीं करते हैं कि हमारी थिंकिंग का रिजल्ट क्या होगा। समझ में आया? फिर से बोलूं, जब भी हम थिंकिंग करते हैं, हमारे अंदर थॉट प्रोसेस चलता है, तब हम ये थिंक नहीं करते कि हमारी जो थिंकिंग चल रही है उसका रिजल्ट क्या होगा, हम अच्छा सोच रहे हैं या हम बुरा सोच रहे हैं, हम बस सोच रहे होते हैं। आ रहा समझ में? वो होती है ब्रेन स्टॉर्मिंग, थिंकिंग करना। देखो चीजों को, इवेल्युएट करो, एनालाइज करो अपने आसपास में, कंक्लूजन पर नहीं पहुंचना आपको क्या सही है क्या गलत है, आपको जस्ट इवेल्युएट करना। अभी आपका टाइम इवेल्युएशन का है, अभी फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हो, आगे आते आते लास्ट चैप्टर तक तो बिल्कुल आपको काउंसलर बना के ही छोड़ूंगी मैं, लेकिन अभी जितना है उस पर फोकस करो, ठीक है। अब देखो आपने क्या क्या पढ़ा, आपने देखा कि इंडिविजुअल के अंदर डिफरेंसेस होते हैं, आपको पता है साइकोलॉजिकल भी होते हैं, फिजिकल भी होते हैं। हम बात कर रहे हैं साइकोलॉजिकल की, उन साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स को समझना और मेजर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी हम किसी पर्सन को समझ सकते हैं। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? ठीक है, तो ये चीजें अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं। उसमें हमने ये साइकोलॉजिकल एट्रीब्यूट्स की बात करी, कुछ डोमेन्स की, कुछ फ्यू डोमेन्स की हमने बात करी यहाँ पे, आगे और कुछ भी डिस्कस करेंगे, इवन डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्लियर। लेकिन अभी एक जो बेसिक बेसिक आपको समझना था, आई होप सो वो क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है ना यहाँ तक। मैं आपको बार बार एक ही चीज बोलती हूँ कि आप ना ध्यान से अभी चैप्टर को सुनो और रीड करो। आप जैसे ही आगे बढ़ते जाओगे चैप्टर में आपको हर एक पॉइंट क्लियर होता जाएगा। तो अभी ऐसा मत सोचो कि एकदम से सब कुछ पता चल जाए, ठीक है, एकदम से अपने को चाणक्य नहीं बनना है, धीरे धीरे करके हर एक चीज को समझो। क्लियर? कोई डाउट जल्दी बताओ, कोई भी डाउट है है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, बोलो ये डाउट है हमको, मैं आपको आंसर करती हूँ। ये मत बोलना yes ma'am I have doubt, मैं उस पर क्या बोलूँ, आप मुझे डाउट बताओ तो मैं रिप्लाई करती हूँ, ठीक है। क्लियर? कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में, कोई सजेशन कुछ भी शेयर करना है आपको हमारे साथ में तो आप वो भी जो है कमेंट सेक्शन में कर सकते हो। आई होप सो यहाँ तक सारी चीजें क्लियर हैं। तो अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, जहां पर हम और रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे about our chapter number 1। I hope so सारी चीजें क्लियर हैं, तो अच्छे से अब अपनी पढ़ाई करो और चैप्टर को वहां तक रीड कर लो जितना मैंने पढ़ा दिया है, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट बात, जाते जाते एक इन्फॉर्मेशन लेके जाओ कि कैसे आप Magnet Brains की वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। As you all know, daily lectures आपको Magnet Brains की यूट्यूब चैनल पर मिलते हैं, साथ ही साथ में Magnet Brains की ऐप है, आप उसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा Magnet Brains की जो वेबसाइट है उस पर आपको सारी क्लासेस, सारे कोर्सेज, सारे चैप्टर्स, सारे लेक्चर्स, सब कुछ एक सीक्वेंस वाइज ऑर्डर में मिलेगा, बिना किसी दिक्कत परेशानी के। बहुत इजीली आप उसको एक्सेस कर सकते हो। बस गूगल में जाओ और एंटर करो W W W dot magnet Brains dot com. जैसे ही ये आपने एंटर करा, आपके सामने ये magnet brains education platform open होगा। आपको हमारे टॉपर्स मिलेंगे, यहाँ पर हाई क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी बेस्ट टीचर्स के साथ में और सारे टॉप कोर्सेज, जैसे सीबीएसई हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है, यूपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपीएससी, आरआरबी, एसएससी, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। जो भी कोर्स पढ़ना है क्लिक किया, क्लास पढ़नी है क्लिक किया, चैप्टर पढ़ना है क्लिक किया, जो पढ़ना है सब्जेक्ट सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। वॉच नाउ पे क्लिक किया, सारी चीजें बहुत इजीली एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पर आप बहुत इजीली सारे वीडियोस को देख पाओगे, एक सीक्वेंस वाइज ऑर्डर में देख पाओगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम यहाँ पर आपको दो लेक्चर देखने के बाद में कोई पेमेंट आपसे नहीं लेने वाले हैं, हम कूपन नहीं बेचते, हम आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, 100% free education with quality and best teachers. तो आपको बस अच्छे से अपनी पढ़ाई लिखाई करनी है और साथ ही साथ आप Magnet Brains को different social media networking sites जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर भी एक्सेस कर सकते हो। तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी Magnet Brains के बारे में बताओ ताकि वो भी 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन को एक्सेस कर सकें बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। आई होप सो सारी चीज़ें क्लियर हैं और वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से कर दो like, share and subscribe, and for more updates stay tuned with Magnet Brains. Thank you very much.